Hello viewers, confidence यह नहीं कि लोग आपको पसंद करेंगे ही, confidence यह है कि जब वो पसंद ना भी करें तब भी आप ठीक होंगे पहाड पर चड़ते वक्त हमें यह सीखने को मिलता है कि जब उंचा बढ़ना हो तो जुकना पड़ता है सपने वो नहीं जो हम नीद में देखते हैं, सपने वो हैं जो हमको नीद नहीं आने देते हैं अपनी जिंदगी से कभी नराज मत होना, क्या पता आप जैसी जिंदगी दूसरे लोगों का सपना हो सफलता इश्क से नहीं, रिस्क से आती है जिसे कोई नहीं सुधार पाता, उसे वक्त सुधार देता है ना पूछ की मेरी मंजिल कहां है, अभी तो सफर का इरादा किया है ना हारूंगा होंसला, चाहे कुछ भी हो जाए ये मैंने किसी और से नहीं, खुद से वादा किया है पानी को कितना भी गरम कर लें, पर वह थोड़ी देर बाद अपनी मूल सवभाव में आकर शीतर हो जाता है इसी तरह हम कितने भी क्रोध में, भै में, अशान्ती में रह लें थोड़ी देर बाद बोध में, निभ्यता में और परसंता में हमें आना ही होगा क्योंकि यही हमारा मूल सवभाव है जब तुम पैदा हुए थे, तो तुम रोए थे, जबकि पूरी दुनिया ने जशन मनाया था अपना जीवन ऐसे जीओ की, तुम्हारी मोत पर पूरी दुनिया रोए और तुम जशन मनाओ मुझे अकेले चलने में बड़ा मज़ा आता है ना कोई आगे भागता है और ना कोई पीछे रह जाता है फिकर, ख्याल, इजद, देने वाले नसीब से मिलते हैं कदर कीजिए हर छोटा बदलाव बड़ी काम्याभी का हिस्सा होता है मुश्किले हमेशा बहतरिन लोगों के हिस्से में आती है क्योंकि वो लोग ही उसे बहतरिन तरीके से अंजाम देने की ताकत रखते है गलतिया करने में बिताया गया जीवन ना सिर्फ अधिक संभावनिया है बलकि बिना कुछ किये बिताये गया जीवन से अधिक उपयोगी भी है रिष्टे वो नहीं जिसमें रोज बात हो रिष्टे वो नहीं जिसमें रोज साथ हो रिष्टे तो वो हैं जिसमें कितनी भी दूरी हो लेकिन दिल में हमेशा उनकी याद हो कीमत पानी की नहीं प्यास की होती है कीमत मोत की नहीं सांस की होती है प्यार तो बहुत करते हैं दुनिया में, कीमत प्यार की नहीं विश्वास की होती है जीयो इतना कि जिन्दगी कम पड़ जाए, हसो इतना कि रोना मुश्किल हो जाए किसी चीज को पाना तो किस्मत की बात है, मगर कोशिश इतनी करो की इश्वास देने पे मुझबूर हो जाए आहिस्ता चले जिन्दगी कुछ कर्ज चुकाने बाकी हैं, कुछ के दर्द मिटाने बाकी हैं, कुछ फर्ज निभाने बाकी हैं लफजी ही होते हैं इनसान का आइना, शकल का क्या, वो तो उमर और हलात के साथ अक्सर बदल जाती है तमीजदा होने का नुकसाँ ये भी है कि हजारों बातें दिल के अंदर ही रह जाती है क्रोध एक ऐसी आग है, जो दूसरे का नुकसान करे या नै करे, खुद का नुकसान चिरूर करती है अगर किसी चीज को तुम ज़्यादा चाहो, तो वो चीज ज़्यादा ही भाव खाने लगती है बहुत मुश्किर है लोगों के मन की बात समझ पाना, मुखोटे बड़े सस्ते हैं इस मेंगाई के बज़ार में हीरे को पर्खना है तो अंधेरे का इंतिजार करो, धूप में तो काँच के टुड़े भी चमकने लगती है अकड होती तो कबकी तूट गई होती, मैं थी नाजुक डाली जो सबकी आगे जुक रही कोई ताबीस ऐसा दो की मैं चालाक हो जाओ, बहुत नुकसान देती है मुझे ये सादगी मेरी उदार बनो पर इस्तेमाल ना होने दो, प्यार करो पर खुद को ठेसने लगने दो, विश्वाश करो पर भोले मत बनो, दूसरों को सुनो लेकिन अपनी अवाज ने खोने दो आशा वो शक्ती है, जो उन परस्थितियों में भी हमें परसंद बनाई रखती है, जिनके बारे में हम जानते हैं कि वे खराब हैं ये जो मुस्कान है ना मेरे चहरे पे, ये हुनर है मेरा हकीकत नहीं जिन्दगी ने एक बात जिरूर सिखाई, मा के सिवाई कोई अपना नहीं होता प्रेम और पसंद दोनों में क्या अंतर है, इसका सबसे सुन्दर जवाब गोतम बुद्ध ने दिया है अगर तुम एक फूल को पसंद करते हो, तो तुम उस फूल को अपने पास रखना चाहोगे लेकिन अगर तुम उस फूल से प्रेम करते हो तो, तुम उसे तोडने की बजाए, रोज उसमें पानी डालोगे ताकि फूल मुर्जाने न पाए, जिसने इस रहस्या को समझ लिया, उसने पूरी जिन्दगी को समझ लिया इंतिजार मत करो, जितना तुम सोजते हो, जिन्दगी उससे भी कहीं ज़्यारा तेजी से निकल रही है सच बड़ी काबलिया से छुपाने लगे हैं हम, हलात पूछने पर अब बढ़िया कहने लगे हैं हम पता नहीं कैसे परक्ता है मेरा इश्वय मुझे, इंतिहार भी मुश्किल लेता है और फेल भी नहीं होने देता समय बहुत बलवान है, पता नहीं कब किसकी गर्दन फस जाए, जहां आदर नहीं, वहां जाना नहीं, जो सुनता नहीं उसे समझाना नहीं, जो पच्चता नहीं उसे खाना नहीं, और जो सत्या पर भी रूठे उसे मनाना नहीं, जो रिष्टा आप से आपका स्वाविबान छीन ले, वो रिष्टा रिष्टा नहीं घुटन है, जिस प्यार में सम्मान नहो, वो प्यार प्यार नहीं चुबन है, मेहनत एक ऐसी चापी है, जो बंद भागया के दरवाजे को भी खोल देती है, विवयरो ड्रोग्ट प्लिशद लिक शबस्क्राइब मैं धि,चू स्प्राइब,ट कैज देलेश लागया केकलते ह।